Hello everyone, welcome to free study. So 8 July 2021 के करंट अफेयर्स स्टार्ट करेंगे। प्रीलिम्स एंड मेंस दोनों को ध्यान में रखते हुए फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स भी होते हैं, जीएस पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 सब सेग्रीगेट करके ही वीडियोस बनाई जाती हैं, पीडीएफ बनाया जाता है। अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखिएगा। एंड एक वीडियो भी अपलोड की गई थी कि किस तरीके से आप क्विज एंड मेंस की आंसर राइटिंग इनसाइट्स आईएएस की वेबसाइट पर कर सकते हैं। तो अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो जिसको नहीं पता है वो वो वीडियो ज़रूर देखें। सो, साथ ही साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें एंड DAILY CURRENT AFFAIRS को फॉलो करें। इसके बाद आप वो मंथली कंपाइलेशन ले लें, आपको हर एक टॉपिक मैंने पढ़ाया हुआ है, ठीक है। आपको कोई भी एक टॉपिक, सिंगल टॉपिक ऐसा नहीं मिलेगा जो मैंने आपको ना कराया हो। आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। बंगाल जो, क्योंकि ममता बनर्जी जो थी वो अपने जो नंदीग्राम थे वहाँ से तो हार गई थी, तो अब वो लेजिस्लेटिव काउंसिल के थ्रू जो सीएम है वो बनेंगी। रेक्यूजल ऑफ जजेस क्या होता है, कई बार पढ़ चुके हैं। जब जजेस जो है वो किसी केस से अपना हाथ पीछे खींच लेते हैं, किस कारण की वजह से खींचते हैं, कई बार बताया है, आज फिर से बताऊंगी। सिनेमेटोग्राफी बिल 2021 क्या है ये भी मैंने आपको पढ़ा चुकी हूँ। सेम सेक्स मैरिज के लिए क्या प्ले फाइल हुई है हाई कोर्ट के अंदर, उसके बारे में भी पढ़ेंगे। जीएस पेपर 3 में देखेंगे रिवर कंजर्वेशन प्लान्स के लिए कुछ काम किया जा रहा है। फॉरेस्ट राइट्स का इम्प्लीमेंटेशन का रिव्यू ये भी हम देखेंगे, फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 ये सब क्या है। फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स के अंदर हम मलेशिया में वाइट फ्लैग कैंपेन देखेंगे। ग्रेट एथियोपियन रेनाइसेंस डैम काफ़ी टाइम से ये इशू चल रहा है। रिवेंज टूरिज्म क्या होता है, तो ये सब आज के हम देखेंगे। ये सभी टॉपिक्स I think इसके अंदर से सिर्फ दो टॉपिक्स ऐसे हैं जो आज के न्यू हैं, बाकी सभी टॉपिक्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो DAILY CURRENT AFFAIRS को फॉलो कीजिए। हार्डली 20 मिनट से ज़्यादा कोई भी वीडियो, बहुत ही कम ऐसी वीडियो होगी जो 20 मिनट से ऊपर जाए। अगर आप डबल स्पीड पे सुनेंगे तो आपको 10 मिनट्स भी नहीं लगेंगी। एंड मैं आपको एक वेल नोन वेबसाइट के जो करंट अफेयर्स है वो उन सभी टॉपिक्स वो तो कवर हैं ही है, उसके अलावा भी टॉपिक्स कवर्ड हैं। तो I think this is a very means आपका टाइम सेविंग चैनल है एंड आपको जो बेस्ट आउटपुट है, मतलब लेस टाइम में आपको बेस्ट आउटपुट यहाँ से मिलता है। व्यूज ज़रूर कम है, सब्सक्राइबर ज़रूर कम है, but believe me if you will regularly follow it आपके करंट अफेयर्स बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। चलिए आज सबसे पहले देखेंगे जो वेस्ट बंगाल के जो असेंबली है उन्होंने एक रिजोल्यूशन पास किया है कि लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई जाए। 2/3 मेजॉरिटी से रिजोल्यूशन पास करना होता है। देखिए एक होता है विधानसभा, विधान परिषद। विधानसभा मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली, विधान परिषद मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो इंडिया का बाइकैमरल सिस्टम है, जैसे कि पार्लियामेंट में बात करें तो लोकसभा है, राज्यसभा है, विधानसभा और विधान परिषद है, ठीक है। तो सिमिलरली क्या होता है हमारे पास लेजिस्लेटिव असेंबली होता है एंड लेजिस्लेटिव काउंसिल होता है। अगर लेजिस्लेटिव काउंसिल क्रिएट करना है तो आर्टिकल 169 में लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट लॉ के थ्रू क्रिएट कर सकते हैं सेकंड चैम्बर, अगर लेजिस्लेटिव असेंबली इस तरीके का रिजोल्यूशन पास करती है तो।
मिनिमम मैक्सिमम नंबर्स कितने होने चाहिए, मिनिमम कितने होने चाहिए, कम से कम 40 होने चाहिए। जैसे मान लीजिए वेस्ट बंगाल की लेजिस्लेटिव असेंबली है, वहाँ के कंपैरिजन में देखा जाएगा कि वन थर्ड कितने हैं। मान लीजिए अगर यहाँ पे 200 है तो 200 का वन थर्ड निकाला जाएगा, 66 पॉइंट समथिंग आएगा, तो इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए, 40 से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये बंगाल की बात है। देखिए हमारे मिजोरम हो गया, नागालैंड हो गया, अगर आप सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा की बात करेंगे तो वहाँ पे जो मिनिमम नंबर्स हैं वो 40 भी है, 45 भी है एंड 30 भी है, ठीक है, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश एंड गोवा के अंदर। तो वो यहाँ पे करंट अफेयर के अंदर कवर नहीं है, वो आपको लक्ष्मीकांत की बुक से पढ़ना पड़ेगा। चलिए अब देखो लेजिस्लेटिव काउंसिल बन गई, इसके अंदर कैसे कैसे मेंबर्स जो होंगे वो आ, आएँगे। वन थर्ड तो जो असेंबली के ही जो मेंबर्स हैं वो इलेक्ट करेंगे, वन थर्ड जो होंगे वो इलेक्टोरेट्स मींस म्यूनिसपैलिटीज हो गई, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स हो गए, वो इलेक्ट करेंगे, मींस चूज करेंगे। वन बाई ट्वेल्व एक इलेक्टोरेट बनेगा टीचर्स का, वो चूज करेंगे। वन बाई ट्वेल्व ग्रेजुएट्स का एंड बाकी जितने भी बचेंगे वन सिक्स बचेगा, तो क्योंकि ये फाइव सिक्स हो जाता है तो वन सिक्स जो होगा वो गवर्नर नॉमिनेट करेगा, ठीक है। तो इसके थ्रू वो क्या कर सकते हैं, बन के आ सकती हैं, क्योंकि वो अपनी उससे तो हार गई, अब वो चीफ मिनिस्टर तो बन गई हैं, लेकिन हमारे आ, लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कि आप बन सकते हो लेकिन मैक्सिमम छः महीने तक, छः महीने के अंदर अंदर आपको लेजिस्लेटिव काउंसिल से या लेजिस्लेटिव असेंबली से जीत कर आना होता है। तो उन्होंने अच्छा तरीका अपनाया है, जीतना भी नहीं पड़ेगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल से वो नॉमिनेट होकर आ जाएंगी। चलिए अब रेक्यूजल ऑफ जजेस, तो कलकत्ता हाई कोर्ट ने एक पेनल्टी लगाई है वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर पर, ममता बनर्जी पर 5 लाख की। क्यों? क्योंकि इन्होंने रिक्यूजल ऑफ जस्टिस जो नंदीग्राम के अंदर, क्योंकि इनका इलेक्शन हुआ था तो इन्होंने कहा था कि मतलब घपला हुआ है, जो ममता बनर्जी थी उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के साथ लिंक है जजेस के, तो यहाँ पे जो है वो घपला हुआ है। तो कोर्ट ने कहा कि जो अमाउंट होगी वो पे करेंगे वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर, ठीक है, क्योंकि इन्होंने ऐसी बात कही है एंड it, और जो भी अमाउंट वो पे करेंगे वो उन लॉयर्स के लिए यूज़ किया जाएगा जो कि कोविड नाइन्टीन से अफेक्टेड है। तो जज जो होता है वो देखिए किसी भी केस से अपनी पर्सनल डिस्क्रिप्शन के बेसिस पे चाहे तो वो स्टेप अवे कर सकते हैं, ये जज के पास पूरी मीन्स पावर होती है। तो जुडिशियल डिस्क्वालिफिकेशन का मतलब ये होता है, रेक्यूजल का मतलब ये होता है कि वो किसी केस को नहीं सुनना चाहते, किसी केस पे अपना डिसीजन नहीं देना चाहते हैं, तो वो पीछे हट जाते हैं। वो कोई भी कारण हो सकता है, जैसे मान लीजिए वो किसी एक पार्टी के फेवर में हो, या उनका उस सब्जेक्ट मैटर में कोई इंटरेस्ट हो, या जो बैकग्राउंड या जो एक्सपीरियंस है उनका, मीन्स पहले वो कभी लॉयर की तरीके से उन्होंने उस केस पे काम किया हो, मान लो वो हाई कोर्ट के बेसिस पे उन्होंने काम किया, फिर हाई कोर्ट के अंदर वो केस हार गए, फिर वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर चले गए और वही वो जज ही, ही जो है वो भी सुप्रीम कोर्ट चले गए। तो जब वही डिसीजन उन्होंने हाई कोर्ट में दिया था तो सुप्रीम कोर्ट में भी वो अपने डिसीजन को वापस सुनने के लिए मना कर सकते हैं। That is judicial recusal. अगर उनका कोई पर्सनल नॉलेज है किसी पार्टी से रिलेटेड या कोई भी मीन्स अगर उनको ऐसा कोई रूलिंग कमेंट कुछ भी ऐसा आता है कि वो उस केस को नहीं सुनना चाहते तो वो रिफ्यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए कोई रूल्स नहीं है, कोई लॉज नहीं है, ठीक है। जब भी ओथ लेते हैं तो वो बोलते हैं कि हम जो भी अपनी ड्यूटीज परफॉर्म करेंगे वो विदाउट फियर, फेवर, अफेक्शन और इल विल के करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के दो केसेस ध्यान रखिएगा। एक तो है Ranjit Thakur versus Union of India. इसके अंदर कहा गया था कि अगर मीन्स जज जो होते हैं वो उन्हें देखना होता है कि जो भी पार्टी उनके सामने है कि कहीं वो बायस तो नहीं हो जाएंगे किसी को देख के। दूसरा चेलामेश्वर का जो एक जस्टिस जे चेलामेश्वर का एक ओपिनियन आया था Supreme Court advocates on record versus Union of India के अंदर कि अगर मान लीजिए जहां पे भी जज के कोई इंटरेस्ट हो तो कोई भी फर्दर इंक्वायरी नहीं होगी, चाहे रियल डेंजर हो चाहे कुछ भी हो। तो दो केसेस भी आपको ध्यान में रखने हैं। Then देखिए cities on river banks, river के बैंक्स के ऊपर जो सिटीज़ हैं वो कुछ रिवर कंजर्वेशन प्लान्स बनाए। तो एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट रिलीज किया है National Mission for Clean Ganga ने। एंड ये जो भी प्लान्स बनाएंगे वो प्रैक्टिकल होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि बस बना दिया आप उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। सिस्टमैटिक रिहेबिलिटेशन प्लान होना चाहिए, एक ऑल्टरनेटिव लाइवलीहुड ऑप्शन होना चाहिए। अगर उन किसी को भी रिवर बैंक्स के पास से हटाकर कहीं और रीलोकेट करना है तो उसके लिए अच्छा ऑल्टरनेटिव जगह होनी चाहिए। सो मास्टर प्लान जो है वो सिर्फ टेक्नोलॉजीज ही नहीं बताएगा, बल्कि उसको ये भी बताना है कि इस तरीके का एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए ताकि रिवर को मैनेज भी कर सके। तो यहाँ पे 97 है, जिसमें से 5 स्टेट्स है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड एंड वेस्ट बंगाल, जो कि गंगा के आसपास बसे हुए जो भी टाउन्स हैं तो वो इस तरीके का प्लान बनाएंगे। अब ये जो National Mission for Clean Ganga है इसके बारे में भी थोड़ा ध्यान रखिए। ये एक सोसाइटी की तरह रजिस्टर्ड है, 2011 में बनी थी, सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 को यूज करके। And National Ganga River Basin Authority की एक तरीके से इम्प्लीमेंटेशन आर्म है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अकॉर्डिंग काम करती है। चलिए नेक्स्ट पढ़ेंगे रिव्यू। अच्छा एक और इसके अंदर पॉइंट देख लीजिए कि जो प्लीज नोट कि जो National Ganga River Basin Authority है इसको डिसॉल्व कर दिया गया था। एंड फिर क्या बनाया गया था, National Council for Rejuvenation Protection and Management of River Ganga, जिसको नेशनल गंगा काउंसिल भी कहते हैं।
Now ministry of environment and ministry of tribal affairs ने दोनों ने मिलकर एक सर्कुलर बनाया है, इशू किया है सभी स्टेट्स के चीफ सेक्रेटरीज को, एंड कि फॉरेस्ट राइट एक्ट्स जो है उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जाए, इसका इम्प्लीमेंटेशन को रिव्यू भी किया जाए, क्योंकि फॉरेस्ट के अंदर काफ़ी सारे लोग रहते हैं जिनका जीवन वहीं पे डिपेंड करता है एंड ये बहुत ज़रूरी है कि उनकी राइट्स को रिकॉग्नाइज किया जाए। सेक्शन 5 जो है वो एरिया ऑफ कंसर्न है, क्योंकि सेक्शन 5 ये कहता है कि जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं उनकी कुछ ड्यूटीज़ भी बनती हैं, जैसे वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करना, फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, तो क्या वो एक्चुअली में प्रोटेक्ट कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं। सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 ये कहता है कि राइट है प्रोटेक्ट करने का, बट इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। इस प्रोविजन का मीन्स वो वहाँ से अपना हनी वगैरह ये सब यूज़ तो कर रहे हैं, but they are not protecting the livelihoods there. तो इस एक्ट के अंदर कुछ राइट्स हैं, जैसे टाइटल राइट्स होती है ट्राइबल्स के पास, ठीक है, 4 हेक्टेयर्स तक की तो ऐसे राइट्स होती हैं। यूज राइट्स होती हैं कि वो, अ, ग्रेजिंग के लिए अपने गाय भैंस वगैरह को चरा सकते हैं। रिलीफ एंड डेवलपमेंट राइट्स होती हैं कि अगर उनको इलीगल तरीके से वहाँ से डिस्प्लेस किया जाएगा तो उनको कहीं और पे रिहेबिलेट भी किया जाए। फॉरेस्ट मैनेजमेंट राइट्स भी होती हैं कि वो फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ को क्या करें, प्रोटेक्ट करें। अगर फॉरेस्ट ड्वेलर राइट्स चाहेंगे तो forest right act section two C के according forest dwelling scheduled tribe के लिए क्वालिफाई करना होता है। 3 कंडीशंस होती हैं, एक तो उस एरिया में आप शेड्यूल्ड ट्राइब हो, वहाँ पर उस फॉरेस्ट में रह रहे हो कम से कम 2005 से, वहीं के सोर्सेस पे डिपेंड हो, तो फिर ये राइट्स मिल जाती है। अदर ट्रेडिशनल, uh, फॉरेस्ट ड्वेलर्स के लिए भी कुछ राइट्स हैं, वही कि आप 75 इयर्स तक, देखो ये प्रीलिम्स के अंदर पूछा जाता है, कम से कम 3 जनरेशन आपकी वहाँ पे रह रही हो एंड आप वहाँ के सोर्सेज पे डिपेंड हो, ठीक है। शेड्यूल्ड ट्राइब का होना यहाँ पे ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो ये दो कंडीशन आपको ध्यान रखनी है। अगर इनके राइट्स को रिकॉग्नाइज करना है तो जो भी ग्राम सभा होती है या विलेज असेंबली होती है तो वो रिजोल्यूशन पास करती है, फिर इस रिजोल्यूशन को देखा जाता है, फिर स्क्रीनिंग की जाती है। उस स्क्रीनिंग कमेटी के अंदर 3 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, फॉरेस्ट के, रिवेन्यू के, ट्राइबल वेलफेयर के, और 3 इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, तो फिर ये अपील्स वगैरह भी सुनते हैं। चलिए अब देखिए सेम सेक्स मैरिज, जैसे गर्ल गर्ल से शादी करे, बॉय बॉय से शादी करे, तो इसके लिए क्या है, देखिए ये इसको डीक्रिमिनलाइज तो कर दिया है सेक्शन 377 को कि आप लोग एक साथ रह सकते हो, बट शादी करना इज मतलब वो उसके लिए अभी भी प्रॉब्लमेटिक प्रॉब्लम है, सेंट्रल गवर्नमेंट हामी नहीं भर रहा है। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने एक नोटिस इशू किया यूनियन गवर्नमेंट को कि इसको दोबारा से आप देखें, फॉरेस्ट फॉरेन मैरिज एक्ट को देखें, स्पेशल मैरिज एक्ट को देखें। तो एक केस फाइल किया था सेम सेक्स कपल ने, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया है वो, वो है वो, एंड उनके जो पार्टनर है वो यूएस सिटीजन है।
तो उनको यही है कि अगर वो मैरिज करेंगे तो उनकी मैरिज एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। तो अब हम देख लेते हैं इंडिया में क्या रूल्स हैं। तो देखो सिटीजनशिप एक्ट जो 1955 है तो वो ये डिस्टिंग्विश नहीं करता कि हेट्रोसेक्सुअल क्या होता है या सेम सेक्स क्या होता है या क्यूअर स्पाउसेस क्या होता है। तो अगर कोई भी person overseas citizen of India से शादी करता है एंड उसकी मैरिज जो है वो रजिस्टर्ड हो जाती है दो साल के अंदर अंदर, तो उसके स्पाउस जो है वो ओसीआई कार्ड मिल जाएगा। पिटीशन ने जो आई है उन्होंने ये भी प्रे किया है कि जो भी मीन्स जो न्यूयॉर्क के अंदर जो कॉन्सुलेट जनरल ऑफ इंडिया है तो वो वहाँ पे भी उनको क्या करें, वहाँ पे वो इनएलिजिबल है क्योंकि वो सेम सेक्स है, तो इसके लिए भी कुछ देखा जाए। तो अब न्यूयॉर्क के लिए क्या कर सकते हैं, तो देखो इसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते। अगर हम फॉरेन मैरिज एक्ट को देखें तो प्ले यही है कि फॉरेन मैरिज एक्ट 1969 के अंदर जो सेम सेक्स मैरिजेस थे या जो क्यूर मैरिजेस थे तो वो वर्ड इंक्लूडेड नहीं थे, जो कि आर्टिकल 14 एंड 21 को वायलेट करता है। एक same petition special marriage act के अंदर भी आई कि सेम सेक्स मैरिज क्यों नहीं लिखा हुआ, क्यूर मैरिजेस क्यों नहीं लिखा हुआ, तो इससे आर्टिकल 14, 15, 19, 21 सब वायलेट होते हैं, तो कहीं पे लिखा ही नहीं हुआ है। तो करंट सिनेरियो ये है कि ना ही तो स्टैट्यूटरी लॉज में इनको आइडेंटिफाई किया है। Navjot Singh Johar versus union of India के अंदर सिर्फ ये कहा गया है कि आपको क्रिमिनल नहीं माना जाएगा, डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, लेकिन शादी कर सकते हैं ये भी नहीं कहा गया है। पुट्टा स्वामी केस ध्यान रखिएगा जिसमें ये कहा गया था कि आपके पास प्राइवेसी है, राइट टू प्राइवेसी। चलिए फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स के अंदर सबसे पहले देखेंगे व्हाइट फ्लैग कैंपेन क्या है जो कि मलेशिया के अंदर चल रहा है। यहाँ पे जो लो इनकम फैमिलीज हैं वो झंडा फैला रही हैं सफ़ेद कलर का कि हमें बहुत डिस्ट्रेस है कोविड नाइन्टीन की वजह से, एंड लास्ट वीक से ये जो मूवमेंट है चल रहा है, हंगर फेस कर रहे हैं वो लोग, मीन्स डिस्ट्रेस के अंदर है, तो एक तरीके से अपने, आ, जो गुस्सा है वो प्रदर्शित कर रहे हैं, तो इस तरीके से वो वाइट फ्लैग शो कर रहे हैं कहाँ पर, मलेशिया में। देन देखिए ग्रेट इथियोपियन रिनाइसेंस डैम, तो पहले मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये आपका ग्रेट इथियोपियन रिनाइसेंस डैम जो है ये आप इथियोपिया देख सकते हैं, ठीक है। ये आपका ये जो रेड लाइन है ये है आपका great, Ethiopian renaissance dam. Ethiopian, Ethiopian मतलब इथियोपिया में ही है, ठीक है। ये देखो ब्लू नाइल से क्या कर रहा है, पास कर रहा है। वाइट नाइल जो होती है वो लेक विक्टोरिया से निकलती है, ध्यान रखिएगा। ये फिर नाइल है, फिर ये ऊपर जाके मेडिटेरेनियन सी के अंदर गिर जाते हैं, यहाँ पे आपका रेड सी आ जाता है, ओके। तो ग्रेट इथियोपियन रिनाइसेंस डैम जो कि इथियोपिया में है, बेनिन शेंगुल गुमुज रीजन के अंदर, इसको मिलेनियम डैम भी कहा जाता है। सूडान इस तरफ पड़ता है आपका एंड इस तरफ आपका इथियोपिया है, 40 किलोमीटर ईस्ट में है। ये अफ्रीका का लार्जेस्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। रिवेंज टूरिज्म इंडियंस को बहुत परेशान कर रहा है। रिवेंज ट्रैवल हमने सुना है, चाइनीज का कॉन्सेप्ट रिवेंज स्पेंडिंग सुना है। अब रिवेंज टूरिज्म क्या है? रिवेंज टूरिज्म का मतलब सिंपल है कि आप हमारी कंट्री के लोगों को अलाउड नहीं करेंगे अपनी कंट्री में तो हम भी अलाउड नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये फीलिंग है कि भाई आ, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है एंड लॉकडाउन फटीग है तो सब थके हुए हैं and no one want to move here and there, तो कोई भी मीन्स जो ट्रैवलिंग की जो प्रोसेस है वो क्या हो गई है, डाउन हो गई है। तो ये होता है मीन्स रेस्ट्रिक्शंस आप लगाओगे तो हम भी रेस्ट्रिक्शंस लगाएंगे। So this is revenge tourism. So thank you so much. कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखिएगा। जो भी वीडियोस को देख रहे हैं एट टेन स्टूडेंट्स, तो आप कंटिन्यूअसली देखिए एंड uh, मैं डेली वीडियो अपलोड करती ही रहूँगी। ज़रूरी है कि आप कंटिन्यूटी के अंदर देखें, जितने भी बच्चे देख रहे हैं वो दिल से देखें एंड अपने शॉर्ट नोट्स ज़रूर बनाएं। प्रीलिम्स की क्विज एंड मेंस की आंसर राइटिंग आपको साथ-साथ में करनी है। Till then thank you so much. Please like, share and subscribe.